Very good morning to all of you, welcome to my channel RxPharmachat. दोस्तों आज की video में हम बात करेंगे Kidney के बारे में। कई मेरे दोस्तों को ये स्ट्रक्चर देख के पता चल गया होगा कि आज Kidney के बारे में बात करने जा रहे हैं और ये Kidney की स्ट्रक्चर है। हर पर्सन की बॉडी में दो किडनियां होती हैं। जब किसी भी ऑर्गन से रिलेटेड या Kidney से रिलेटेड हमारी बॉडी में कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है तो सबसे पहले हम अपने फ़ोन में, यूट्यूब में या फिर गूगल में या और जो सर्चिंग ऐप्स हैं उसके ऊपर सर्च करके देखते हैं कि जो प्रॉब्लम हमारी Kidney से रिलेटेड हो रही है क्या वो सही है, क्या हमें सेम लक्षण दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि Kidney डैमेज के कारण क्या-क्या हो सकते हैं, Kidney डैमेज के लक्षण क्या होते हैं, जब दोनों किडनियां खराब हो जाती है तब हमारी बॉडी में क्या-क्या सिम्टम्स दिखाई देते हैं। मतलब कि सबसे पहले हम सर्च करते हैं उनकी, उन चीज़ों के बारे में कि क्या ये सच में हमारी बॉडी में ऐसी चीज़ें दिख रही हैं या फिर ये एक अफवाह है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि इन चीज़ों से रिलेटेड अगर हमें कोई प्रॉब्लम हो रही है, फॉर एग्जांपल जैसे Kidney से रिलेटेड आपकी बॉडी में कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो Kidney है क्या, Kidney का काम क्या है हमारी बॉडी में, क्या इसके वाइटल फंक्शंस ऐसे हैं जो हमारे खाने पीने के ऊपर भी वो फंक्शन डिस्टर्ब हो रहे हैं। तो आज की video में हम बात करेंगे Kidney के बारे में और इसके इंपॉर्टेंट फंक्शंस के बारे में कि Kidney हमारे बॉडी के किन किन इंपॉर्टेंट फंक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी यहाँ पे Kidney जो होती है ये पेयर होती है, मतलब कि दो Kidney हमारी बॉडी में होती है, एक लेफ्ट Kidney और एक राइट Kidney होती है। सबसे पहले बात करते हैं कि Kidney हमारी बॉडी में कहाँ स्थित होती है। रीढ़ की हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी के दोनों तरफ पीठ में जो पसलियों के पिंजर होते हैं, मतलब कि जो फेफड़ों के पीछे, एक तो हमारे फेफड़े होते हैं आगे की साइड को, लेकिन जो पीठ के पीछे यहाँ पे पिंजर होते हैं दो, उनके बिल्कुल ठीक नीचे दोनों किडनियां स्थिर होती हैं, जिसके साथ जो यूरेटर के थ्रू हमारे ब्लैडर के साथ जुड़ी हुई होती हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पे बनाया, यहाँ पे हमारी पसलियां हैं, तो पसलियों के ठीक, पसलियों का जो पिंजर है इसके ठीक नीचे पीठ की तरफ ये स्थिर है। ये है हमारी लेफ्ट और ये है हमारी राइट Kidney. तो ये जो kidneys हैं ये हमारे यूरेटर के साथ ज्वाइंट होने के बाद, ये यूरेटर है जो कि Kidney की एक नली होती है जिसको हम बोलते हैं यूरेटर, जिसके थ्रू जो waste products होते हैं, जो फ्लूइड प्रोडक्ट्स होते हैं, वो ब्लैडर में आकर इकट्ठे होते हैं, जिसको हम urine कहते हैं। जो ब्लैडर होता है ये urine की थैली भी, इसको पेशाब की थैली भी बोलते हैं, तो ये ब्लैडर के साथ अटैच्ड होते हैं। तो यहाँ ब्लैडर का काम क्या है, ये क्या करता है, यूरिन को इकट्ठा करता है और जब हमें नीड होती है तो हम यूरिन पास करते हैं। किडनी का स्ट्रक्चर मैंने बना रखा है, देखिए ये किडनी का स्ट्रक्चर है। तो किडनी होती है ये बीन्स की शेप की होती है। राजमा आपने सुना होगा, राजमा को किडनी बीन्स भी कहते हैं क्योंकि उसकी शेप जो है वो किडनी की तरह होती है। तो किडनी एक राजमा की तरह होती है और जितनी हमारी ये बंद मुट्ठी होती है इतना ही साइज हमारे शरीर में इनका होता है। और किडनी में ये जो रेड कलर से मैंने यहाँ पे शो कर रखे हैं ये रीनल कॉलम्स होते हैं और यहाँ पे रेड कलर से ये शो कर रखा है रीनल आर्टरी एंड इसके साथ में ब्लू कलर से रीनल वेन्स, ये दो होती हैं। और किडनी के साथ ही यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर से नीचे आ रहा है ये है हमारा यूरेटर। यूरेटर मतलब कि जहां से जो वेस्ट प्रोडक्ट जो यूरिन होता है वो आकर हमारे ब्लैडर में इकट्ठा होता है। तो इसके साथ ही ये रीनल कैप्सूल है और ये कॉर्टेक्स है। ये रेड कलर से जो शो कर रखी है ये मैंने आपको ब्लड वेसल शो कर रखी है। तो ये हमारी किडनी का स्ट्रक्चर है। बात करते हैं कि जो किडनी होती है ये पेयर्स में होती है। मैंने जैसे आपको बताया left kidney and right kidney. Kidneys हमारी बॉडी का एक स्पेशल फिल्टर सिस्टम होता है। ये हमारी बॉडी में से जो waste products होते हैं उनको फिल्ट्रेट करता है। उन waste products को फिल्ट्रेट करके जो अच्छी चीजें होती हैं वो हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब होके हमें पावर देती हैं, एनर्जी देती हैं। और जो waste products होते हैं ये यूरेटर के थ्रू हमारे ब्लैडर में इकट्ठे हो जाते हैं और यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से बाहर निकल जाते हैं जो waste products होते हैं। ये हमारी बॉडी में से जो फ्लूइड होता है उसको फिल्ट्रेट करता है और फिल्ट्रेट करने के बाद जो waste products होते हैं वो हमारे यूरेटर के थ्रू होके हमारे ब्लैडर में इकट्ठे हो जाते हैं, जिसको हम यूरिन कहते हैं। और यूरिन हमारी बॉडी से जब हमें नीड होती है, हमारा ब्लैडर भर जाता है तो हम यूरिन पास कर देते हैं। तो उस यूरिन में जो waste product होते हैं उसमें क्रेटिनाइन जैसे, यूरिया जैसे और अमोनियम जैसे टॉक्सिन्स होते हैं। तो ये हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने में हेल्प करती है, ये डिटॉक्सिफिकेशन का काम करती है। मतलब कि हमारी बॉडी में जितने भी टॉक्सिन्स होते हैं ये उनको फिल्ट्रेट करके यूरिन के थ्रू हमारी बॉडी से आउट कर देती है। अब हम बात करते हैं किडनी जो है ये इंपॉर्टेंट रोल्स हमारी बॉडी में प्ले करते हैं जो कि हमारी बॉडी को बैलेंस बना के रखती है। किडनीज वाइटल ऑर्गन्स है हमारी बॉडी के। तो किडनी अगर एक खराब हो जाए तो इतना ज्यादा सीरियस इफेक्ट हमारी बॉडी पे नहीं होता है। तो जिसकी दोनों किडनियां खराब हो जाती हैं, दोनों किडनियां डैमेज हो जाती हैं, ये सिर्फ उसी पर्सन को पता होता है जिस पर्सन की दोनों किडनियां खराब हो जाती हैं कि ये हमारी बॉडी के लिए कितना ज्यादा सीरियस प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं।
अब मैं बात करती हूँ यहाँ पे Kidney के फंक्शंस की कि Kidney के कौन-कौन से फंक्शंस हमारी बॉडी में हैं, किन-किन चीज़ों के लिए, किन-किन फंक्शंस को प्ले करने के लिए Kidney हमारी बॉडी में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। Kidney के हमारी बॉडी में इतने ज़्यादा वाइटल फंक्शंस हैं कि Kidney की हेल्थ हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। Kidney के हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है। ये सबसे पहले यहाँ पे मैं बात करती हूँ इंपॉर्टेंट फंक्शन की कि Kidney हमारी बॉडी में डिटॉक्सिफिकेशन का काम करती है। बॉडी में से ये टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है, मतलब कि ये हमारी बॉडी में से waste products को रिमूव करने में हमारी हेल्प करती है। जब हम कोई ड्रग लेते हैं, कोई मेडिसिन लेते हैं, तो उस वो मेडिसिन जाती का है, क्या वो पूरी की पूरी मेडिसिन हमारी बॉडी के लिए हेल्पफुल होती है? नहीं। ड्रग्स में जो एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है उसकी फिल्ट्रेशन करके जब उसकी मेटाबॉलिज्म हो जाती है हमारी बॉडी में, उसका असर हमारी बॉडी में हो जाता है, उसके इफेक्ट हमारी बॉडी में हो जाता है, उसके बाद जो एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है, जो waste product उसमें से होता है, उसको हमारी बॉडी में से रिमूव करने में ये हेल्प करता है। क्योंकि ये फिल्ट्रेशन का काम करता है इसलिए ये हमारी बॉडी के फ्लूइड को बैलेंस बना के रखता है, उसमें बैलेंस मेंटेन करके रखता है। Kidney हमारे बॉडी में ऐसे हॉर्मोन्स को रेगुलेट करता है, रिलीज करता है, जो कि हमारे blood pressure को रेगुलेट करने में, blood pressure को मेंटेन करने में हमारी हेल्प करता है। हमारी बॉडी में red blood cells, platelets and white blood cells होते हैं। इन तीनों में से अगर एक चीज भी बढ़ जाए या कम हो जाए तो हमें फीवर होना शुरू हो जाता है, इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है और कई प्रॉब्लम्स इनसे रिलेटेड हमारी बॉडी में होना शुरू हो जाती हैं। तो Kidney का यहाँ पे काम क्या होता है, ये हमारी बॉडी में रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन को कंट्रोल करके रखता है ताकि रेड ब्लड सेल्स डाउन भी ना हो और रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा भी ना हो कि हमारी बॉडी के लिए नुकसानदायक है। इसलिए Kidney रिस्पॉन्सिबल होती है आरबीसीज की, रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन को कंट्रोल करने के लिए। Kidney हेल्प करती है हमारी बॉडी के विटामिन डी की एक्टिव फॉर्म को प्रोड्यूस करने के लिए। Kidney एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ताकि जो विटामिन डी है आगे हमारी हेल्प कर सके, जिससे कि स्ट्रॉन्ग बोन्स, स्ट्रॉन्ग मसल्स और हमारे जो कैल्शियम जो हम खा रहे हैं, डाइट में खा रहे हैं या फिर कोई सप्लीमेंट हो रहे हैं ले रहे हैं, तो उसको एब्जॉर्ब करने में वो विटामिन डी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। कैल्शियम की एक्टिव फॉर्म ये बना देता है कैल्सीटिरोल, जो हमारी हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए Kidney का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है कि ये हमारी स्ट्रॉन्ग बोन्स को, स्ट्रॉन्ग मसल्स को मेंटेन करने के बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। Kidney हमारी बॉडी में वाटर की रीएब्जॉर्प्शन करने में हेल्प करता है। ये हमारी बॉडी में पानी की कमी नहीं होने देता है। ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी ये रेगुलेट करके रखता है, ग्लूकोज को और अमाइनो एसिड्स की रीएब्जॉर्प्शन करने में भी ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है।
हमारी बॉडी में एसिड और बेस दोनों तरीके के होते हैं। किडनी हमारी बॉडी में एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, क्योंकि अगर हमारी बॉडी में एसिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तब भी हमारी बॉडी में प्रॉब्लम होएगी, और अगर बेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे तब भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होएगी। इसलिए किडनी ही एक है जो फिल्ट्रेट करके एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा हमारी हेल्प करती है। हमारे ब्लड में से मिनरल्स को रेगुलेट करने में और उनको फिल्ट्रेट करने में हमारी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। किडनी हमारी बॉडी में आयंस को भी रेगुलेट करके रखती है। कौन-कौन से आयंस, जैसे सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया या फॉस्फेट हो गया, तो इनको भी, इन आयंस को भी ये बैलेंस बना के रखती है। किडनी हमारे ब्लड में से भी टॉक्सिन्स को बाहर निकाल के हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने में हेल्प करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस किडनी के हमारी बॉडी में है, तो इसकी हेल्थ हमारी बॉडी के लिए कितनी ज़्यादा ज़रूरी।
मेरी होती है।
इन्फॉर्मेशन इतनी ही। आज की मेरी इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी एक कमेंट के थ्रू मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। अगर किसी स्पेशल टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए तब भी आप मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में भी हम किडनी के नए टॉपिक पे बात करेंगे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good bye, have a nice day. मेरा मेन मोटिव आपकी अच्छी health. Thank you very much.